नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं डेढ़ साल से तीन साल के बेबी के लिए ये, ये खूबसूरत सा sweater लाई हूँ, जो गले से बनने वाला sweater है। तो इसके लिए इसमें मैंने 78 फंदे डाले हैं, 78 स्टिचेस, और आठ लाइन उल्टा उल्टा बुना है, जिसे चार सीधे फंदों की, चार उल्टे फंदों की धारियाँ सामने से और चार पीछे से भी आ गई हैं। और पांचवें लाइन में मैंने इसमें बटन होल बना लिया है। तो आठ लाइन बुनने के बाद नौवें लाइन में हम फंदों को पांच हिस्सों में डिवाइड करेंगे। तो हमारे पास 78 स्टिचेस हैं और हमने आठ लाइन का बॉर्डर कंप्लीट कर लिया है। अब इनको हमें पांच भागों में बांटना है। तो ये चार फंदे हमारे डिवाइडर के हो जाएंगे, पंद्रह फंदा फ्रंट के और पंद्रह फंदा बैक के हो जाएगा, दस दस फंदा दोनों आस्तीन के और चौबीस फंदा हमारा बैक पोर्शन का हो जाएगा। तो इस तरह हमने 78 स्टिचेस को बांटा है, पंद्रह फंदा फ्रंट का, फिर एक डिवाइडर, फिर दस आस्तीन का, फिर एक divider plus one, plus twenty four, ये हमारा बैक का, ये हमारा हुआ थर्ड डिवाइडर प्लस टेन दूसरे आस्तीन का, प्लस वन फोर्थ डिवाइडर और plus fifteen, fifteen plus one plus ten plus one plus twenty five, plus twenty four plus one plus ten plus one और प्लस फिफ्टीन। तो सेवेंटी स्टिचेस को हमने इस तरह बांट लिया है। तो अब ये हमारा नाइन्थ रो है और सामने से तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे और दस फंदा हम उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस। दस फंदा उल्टा बुनने के बाद ऊन दूसरी ओर करेंगे और चार फंदा हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। तो ये हो गए हमारे पंद्रह फंदे। पहला फंदा हमने स्लिप किया था, दस फंदा उल्टा बुना था और चार फंदा सीधा। तो चार, एक, पाँच और ये दस, पंद्रह फंदा हो गए। अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सीधा बुनेंगे। ये हमारा फर्स्ट डिवाइडर हुआ। फिर उन अपनी ओर करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा उल्टा बुनेंगे। ये हम आस्तीन के फंदे बुन रहे हैं। फिर उन अब दूसरी ओर करेंगे और चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन और चार। ये हमारे दस फंदे आस्तीन के हो गए। अब उन अपनी ओर करेंगे और अगले फंदे में हम जाली देते हुए सीधा बुनेंगे। ये हमारा सेकंड डिवाइडर हुआ। फिर उन अपनी ओर करेंगे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और चार। उसके बाद उन अपनी ओर करेंगे और सोलह फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। अब उनको दूसरी ओर करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। अब उनको अपनी ओर करेंगे और अगला फंदा जाली देते हुए सीधा। तो ये हमारा थर्ड डिवाइडर हुआ। फिर उन अपनी ओर करेंगे और चार फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। अब उनको अपनी ओर करेंगे, दो फंदा उल्टा, उनको दूसरी ओर करेंगे, चार फंदा सीधा। तो ये दस फंदे हमारे दूसरे आस्तीन के हो गए। अब उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा जाली देते हुए सीधा। ये हमारा फोर्थ डिवाइडर हुआ। उन अपनी ओर करेंगे, चार फंदे सीधे, उन अपनी ओर करेंगे, दस फंदा उल्टा बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुनेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। तो बॉर्डर के बाद ये हमारा तीसरा लाइन है। पहला फंदा स्लिप करेंगे, उन अपनी ओर करेंगे और दस फंदा उल्टा, दस फंदा उल्टा बनाने के बाद उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन और चार। अब इस फंदे के बाद हमें उन अपनी ओर करना है और तीन फंदा सीधा बुनना है। एक, दो, तीन। उन अपनी ओर करना है, फिर चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार। उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर करेंगे, चार फंदा सीधा। अब उन्हें अपनी ओर करना है और देखिए इस जाली के ऊपर हमें जाली बनाना है तो उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा सीधा। उन अपनी ओर करेंगे, फिर चार फंदा सीधा। उन अपनी ओर करेंगे और ये हमारा बैक पोर्शन है तो सोलह फंदा उल्टा बुन लेंगे। सोलह फंदा उल्टा बुनने के बाद उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा जाली देते हुए सीधा बनाएंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा उल्टा। यह हमारा आस्तीन का फंदा है। उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे और देखिए ये हमारा चौथा डिवाइडर है तो उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए तीन फंदा सीधा बनाएंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे दस फंदा उल्टा और लास्ट फंदा सीधा। और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे, हर उल्टी लाइन में सभी फंदे उल्टे ही बुने जाएंगे। पीछे की तरफ से सभी फंदे उल्टे। बॉर्डर के बाद ये हमारा पांचवा लाइन है और सामने से तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और दस फंदा उल्टा बनाएंगे। फिर उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा। अब उन अपनी ओर करेंगे और यहाँ देखिए हमें जाली बनाना है तो उन अपनी ओर करेंगे और पांच फंदा जाली देते हुए सीधा बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच। फिर उन अपनी ओर करेंगे और ये चार फंदे हमारे सीधे हो जाएंगे, यानी जाली देते हुए सीधा।
तो ये हमारा डिवाइडर है। अब उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदा उल्टा, ये आस्तीन का फंदा है, फिर चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार। अब उन अपनी ओर करेंगे और देखिए यहाँ पे हमें जाली देना है तो उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए पांच फंदा सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। उन अपनी ओर करेंगे और फिर जाली देते हुए चार फंदा सीधा। तो ऐसे ही हम जितने उल्टे फंदे हैं वहाँ पे उल्टा बना लेंगे और हर डिवाइडर पे किनारे किनारे के ऊपर चार चार फंदे हैं तो चार चार फंदे सीधे बना लेंगे और यहाँ पे जाली देते हुए बीच में पांच फंदे सीधे बनाएंगे, जैसे कि यहाँ पे हमने बनाया था, और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। तो ऐसे ही आप इन दोनों डिवाइडरों पे भी बना लीजिए। बॉर्डर के बाद ये हमारा सातवां लाइन और सामने से तो पहला फंदा स्लिप करेंगे, दस फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर उन दूसरी ओर करेंगे, चार फंदा सीधा, उनको अपनी ओर करेंगे और सात फंदा जाली देते हुए सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात। अब उनको अपनी ओर करेंगे और चार फंदा जाली देते हुए सीधा, उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर करेंगे और चार फंदा सीधा। ये हमारा आस्तीन का, देखिए ये पहला डिवाइडर, ये दूसरा डिवाइडर और ये आस्तीन का हमारा पार्ट है। तो उन अपनी ओर करेंगे और ये हमारा दूसरा डिवाइडर आ गया। तो जाली देते हुए सात फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन, चार। उन अपनी ओर करेंगे और सोलह फंदे उल्टे, ये हमारे बैक के फंदे हैं तो सोलह फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर चार फंदा सीधा, फिर उनको अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सात फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदा सीधा। तो ये हमारा थर्ड डिवाइडर है। फिर दो फंदा उल्टा, फिर चार फंदा सीधा, फिर जाली देते हुए सात फंदा सीधा, फिर उनको अपनी ओर करेंगे, जाली देते हुए चार फंदा सीधा, ये हमारा फोर्थ डिवाइडर हुआ। फिर उन अपनी ओर करेंगे, दस फंदा उल्टा, लास्ट फंदा सीधा और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। बॉर्डर के बाद ये नाइन्थ रो और सामने से, तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, उन अपनी ओर करेंगे और अब हम इस जाली तक सभी फंदे उल्टे बना देंगे। दस फंदे ये थे और चार फंदे और ऐड हो गए, तो अब की हम चौदह फंदे उल्टे बनाएंगे। तो चौदह फंदे हमने उल्टे बना लिए। अब उन अपनी ओर दूसरी ओर करेंगे और चार फंदा सीधा, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे हो गए। और ये हमारा सेंटर फंदा है, यानी कि डिवाइडर वाला फंदा। तो इस फंदे के हमें दोनों तरफ जाली देना है, इसलिए उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए एक सीधा फंदा, ये हमारा पहला डिवाइडर है। फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली तक, यानी ये चार फंदे हम सीधे बनाएंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे और दस फंदे, यानी कि इस जाली से यहाँ तक हम दस फंदे जो है उल्टे बनाएंगे। ये हमारे आस्तीन के फंदे हैं। चार पाँच छ सात आठ नौ दस। पहले हमारा हमारे पास सिर्फ दो फंदे थे, दो फंदे थे और चार चार फंदे ये ऐड हो गए। अब उन दूसरी ओर करेंगे, चार फंदा सीधा और ये हमारा सेंटर फंदा है, यानी कि डिवाइडर वाला फंदा है। तो इस फंदे के हमें दोनों तरफ जाली देना है। ये हमारा दूसरा डिवाइडर है। फिर उनको अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे जाली देते हुए सीधा। अब उन अपनी ओर करेंगे और ये हमारा बैक पोर्शन है। तो सोलह फंदे थे, चार फंदा इधर से और चार फंदा इधर से आ गया, तो ये हो गए चौबीस फंदे। तो चौबीस फंदे उल्टे बनाएंगे, चौबीस फंदे अब की उल्टे बना लेंगे बैक के लिए। अब फिर ये हमारा थर्ड डिवाइडर है, तो चार फंदा सीधा बन लेंगे, एक दो तीन चार। पांचवें फंदे के दोनों साइड में हमें जाली देना है, तो उन अपनी ओर किया, जाली देते हुए एक सीधा फंदा, फिर उन अपनी ओर किया और जाली देते हुए चार फंदे सीधे बनाएंगे।
अब उन अपनी ओर करेंगे दस फंदा उल्टा, ये हमारा दूसरा आस्तीन है। उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए एक फंदा सीधा बनाएंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदे सीधे, उन अपनी ओर करेंगे और चौदह फंदा उल्टा और लास्ट फंदा सीधा और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। बॉर्डर के बाद ये ग्यारहवां लाइन और सामने से तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर चौदह फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, एक, दो, तीन और चार। चार फंदा सीधा बनाने के बाद फिर उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा जाली देते हुए सीधा बनाएंगे। फिर उन अपनी ओर करेंगे और चार फंदा जाली देते हुए सीधा। ये हमारा देखिए पहला डिवाइडर ये बन गया। फिर उन अपनी ओर करेंगे दस फंदा उल्टा, अब उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा, अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए तीन फंदा सीधा बनाएंगे, एक, दो, तीन। उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदा सीधा, उन अपनी ओर करेंगे चौबीस फंदा उल्टा। चौबीस फंदा उल्टा बुनने के बाद उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा बनाएंगे। अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए तीन फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदा सीधा। अब उन अपनी ओर करेंगे और दस फंदा उल्टा। अब उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा। अब उन अपनी ओर करेंगे तीन फंदा जाली देते हुए सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे चार फंदा जाली देते हुए सीधा।
ऊन अपनी ओर करेंगे, चौदह फंदे उल्टे और पंद्रहवां फंदा सीधा और उल्टी साइड से सभी फंदे उल्टे। तेरहवीं लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप कर लिया, चौदह फंदा उल्टा बुना, फिर चार फंदा सीधा, ऊन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए पांच फंदा सीधा, फिर ऊन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदा सीधा, फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, दस फंदा उल्टा, फिर उन दूसरी ओर करेंगे, चार फंदा सीधा। अब उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए पांच फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए चार फंदा सीधा। तो इसी तरह हम चारों डिवाइडरों में ऐसे ही तीसरे और चौथे डिवाइडर में भी हम इसी तरह बना लेंगे। जाली देते हुए बीच के पांच फंदे सीधे बनेंगे और लास्ट रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। पंद्रहवीं लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप किया, चौदह फंदा उल्टा बुना, उन दूसरी ओर करेंगे चार फंदा सीधा। अब उन अपनी ओर करेंगे और इस जाली के ऊपर हमें जाली बनाना है तो उन अपनी ओर किया और सात फंदा जाली देते हुए सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे और ये हम चार फंदे सीधे बनाएंगे, यानी जाली देते हुए चार फंदे सीधे। फिर उन अपनी ओर करेंगे और ये दस फंदा आस्तीन के उल्टे। तो इसी तरह हम सारे डिवाइडर बना लेंगे। जो फंदे हम उल्टे बुन रहे हैं वो फंदे उल्टे बुनेंगे, चार फंदा ये सीधा और ये दोनों जाली के बीच में सात फंदा सीधा हो जाएगा और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। सत्रहवीं लाइन और सामने से अब ये जब चार जालियाँ एक बन जाएंगी तो ये चार फंदे इस मेन फंदे में आ जाएंगे। तो सत्रहवीं लाइन में पहले मैंने एक फंदा स्लिप किया और अठारह फंदे, चौदह फंदे पहले बुना जा रहा था, ये चार फंदे भी जो उल्टे फंदे थे ये इसमें ऐड हो जाएंगे, तो अठारह फंदे उल्टे बुने जाएंगे। अब यहाँ पे बीच में नौ फंदे इकट्ठे हो गए हैं, तो चार फंदे जो हैं वो अब सीधे बुन लिए जाएंगे। इसमें से चार फंदे, नौ फंदे में से चार फंदे अब सीधे हो जाएंगे। एक, दो, तीन और चार। और ये पांचवा फंदा जो है, ये मेन फंदा जो चला आ रहा है यानी डिवाइडर वाला फंदा, उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सीधा बुन लिया। फिर उन अपनी ओर करेंगे और ये देखिए जाली तक के ये चार फंदे जो हैं वो जाली देते हुए सीधे बना लिए जाएंगे। तो ये जब चार फंदा कंप्लीट हो जा रहा है तो फिर बीच वाले फंदे से ये चार चार फंदे इधर आ जा रहे हैं। देखिए ये उल्टे फंदे में ये ऐड हो गया और यहाँ से चार फंदे फिर किनारे किनारे के चार फंदे सीधे हो जा रहे हैं और बीच वाले फंदे के दोनों तरफ फिर से जाली बनना शुरू हो जा रहा है जो हमने यहाँ पे किया है। तो ये तीसरा जाली बनना शुरू हो रहा है। देखिए चार जाली यहाँ पड़ा, फिर बीच वाले फंदे के दोनों तरफ चार जाली पड़ना शुरू हो गया। अब यहाँ पे जब नौ फंदे कंप्लीट हो गए हैं तो चार फंदे मेन फंदों में ऐड हो गया है और यहाँ के सेंटर फंदे के यानी बीच वाले पांचवें फंदे के दोनों तरफ जाली पड़ेगा और ये नया पैटल शुरू हो जाएगा। तो ये तीसरी पंखुड़ी बन रही है। ऐसे ही हमें देख पांच हमको ये वी जो बन रहा है, जाली का जो वी बन रहा है, ऐसे ही हमको पांच बनाना है। तो ये तीसरा बनना शुरू हो रहा है। तो ऐसे ही पांच बना के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये पांच जाली कंप्लीट हो गया है। एक, दो, तीन, चार और पाँच। और देखिए ये खूबसूरत से पांच पत्तियां भी तैयार हुई हैं। तो पांच जब ये हमारा पांचवें में चार जाली कंप्लीट हो जा रहा है तो अब हम सभी फंदे उल्टे बनेंगे, पहला और आखिरी फंदे को छोड़ के। ये हमारा सामने की तरफ है, फ्रंट साइड है, तो हम सभी फंदे उल्टे बनेंगे और रॉन्ग साइड से भी सभी फंदे उल्टे। इस देखिए फ्रेंड्स, ये डिवाइडर कंप्लीट होने के बाद ये छठा लाइन है और हम रॉन्ग साइड से हैं और ये कुछ इस तरह बनके तैयार हुआ है।
देखिए, ये कुछ इस तरह बन के तैयार हुआ है। तो डिवाइडर में, में यहाँ पे नौ फंदे थे, तो चार फंदे हमने फ्रंट में ले लिए और पांच फंदे ये आस्तीन में लिए और आस्तीन के सारे फंदे घटा दिए। देखिए, ये दूसरे डिवाइडर के भी पांच फंदे आस्तीन में लेके घटा दिए गए हैं। और ये हमारा बैक पोर्शन है, ये हमारा बैक पोर्शन है। तो अब वापस हम देखिए ये तीसरे डिवाइडर के पास पहुंच गए हैं और चार फंदे इधर बुन लिए गए हैं। अब पांचवें फंदे से हम ये दूसरे आस्तीन के फंदे भी घटाएंगे। तो एक फंदा बुना, फिर दूसरा फंदा, दो फंदे उल्टे बुने और पीछे वाला फंदा उठाएंगे और आगे वाले फंदे पे चढ़ा देंगे। तो ऐसे ही पीछे वाला फंदा उठाते जाएंगे और आगे वाले फंदे पे चढ़ाते जाएंगे। ये हमारा दूसरा आस्तीन भी घटना शुरू हो गया है। देखिए, ये दूसरे आस्तीन भी घटना शुरू हो गया है। तो ऐसे ही हम सारे ये फंदे घटा लेंगे। ये दूस-, ये हमारे डिवाइडर के नौ फंदों में से पांच फंदे हम इधर घटा देंगे और शेष फंदे फ्रंट साइड के हो जाएंगे। तो मैं आपको घटा के दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आस्तीन के सारे फंदे घटाए जा चुके हैं। ये डिवाइडर के पांच फंदे इधर घटाए जा चुके हैं और चार फंदे इधर शेष बचे हैं जो फ्रंट के साथ हो जाएंगे। तो अब शेष फंदे हम उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये ऐसा बनके तैयार हुआ है और अगर इसे हम फोल्ड कर दे रहे हैं, देखिए फ्रेंड्स, ये ऐसा बनके तैयार हुआ है। आशा है आपको अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।